Let's improve English.
उसके अंदर एक्टिंग कूट कूट के भरी है। इसे English में कैसे कह सकते हैं? कुछ इसी तरह के कंफ्यूजिंग हिंदी सेंटेंसेस का English ट्रांसलेशन मैं आपको बताने वाला हूं इस video में। इस video को एंड तक जरूर देखना, आपकी English डेफिनेटली इंप्रूव होगी। तो फ्रेंड्स, इसे English में कैसे कह सकते हैं? तो इसे हम कह सकते हैं he is full of acting skills. He is full of acting skills. उसमें एक्टिंग स्किल्स बहुत सारी है। या फिर इसको कहने का मतलब तो यही है ना कि वो बहुत अच्छा एक्टर है, तो हम ऐसे कह सकते हैं he is an excellent actor. He is an excellent actor. He is a great actor. He is a great actor. इसे कैसे कहेंगे? शुभ काम में देरी क्यों? शुभ काम में देरी क्यों कह सकते हैं why delay something auspicious. Why delay something auspicious. जी हाँ, इस तरह से आप वाई के बाद डायरेक्ट वर्ब लगा सकते हैं। एक्चुअली ये इन्फिनेटिव होता है, zero infinitive without to. Why delay, क्यों करें हम डिले किसी ऑस्पिशियस चीज में, किसी शुभ चीज में। वाई डिले समथिंग ऑस्पिशियस, जैसे वाई वेट अंटिल टुमारो, कल का वेट क्यों करें, वाई वेट अंटिल टुमारो। तो इस तरह से वाई के बाद आप डायरेक्ट वर्ब लगा सकते हैं। वाई वेट, नॉट भी लगा सकते हैं। क्यों ना ऐसा करें, क्यों ना अभी चले वहां पे। Why not go there now, why not go there now. हम सिर्फ वाई नॉट भी बोलते हैं ना, वाई नॉट, क्यों नहीं। मेरी बड़ी बहन मेरे लिए माँ समान है। English में कह सकते हैं my elder sister is like my mother. My elder sister is like my mother. या कह सकते हैं I think of my elder sister as my mother. I think of my elder sister as my mother. मतलब मैं अपनी बड़ी बहन को अपनी माँ के समान मानता हूँ। बुरी नज़र वाले तेरा मुंह काला। तो ये हिंदी में एक कहावत होती है जिसका मतलब होता है अगर कोई किसी का बुरा करेगा, किसी पर बुरी नज़र डालेगा तो उसके साथ भी बुरा ज़रूर होगा। English में एक इडियम है जो इसके इक्विवेलेंट है और इस बात के लिए आप वो बोल सकते हैं। ये है वो idiom, curses come home to roost. Curses come home to roost, यानी कर्सेस जो होते हैं वो घर पे आते हैं रूस्ट करने के लिए। एक्चुअली में यहाँ पे ब्रैकेट्स में लाइक चिकन्स लिखा हुआ है, इसको भी आप रख सकते हैं, इसको अवॉइड भी कर सकते हैं। सिर्फ curses come home to roost भी आप कह सकते हैं। English के हिसाब से अगर हम देखें तो इसमें कहने का मतलब है कि जो चिकन्स होते हैं वो घर पर ही आते हैं रेस्ट करने, आराम करने, तो आखिर वो कहाँ चले जाएंगे। जो बुरा करता है उसके साथ बुरा ही होगा। Curses like chickens come home to roost. चल चल, दम है तो एक थप्पड़ मार के दिखा, दम है तो एक थप्पड़ मार के दिखा। English में बोल सकते हैं go on slap me, I dare you, I dare you. मतलब मैं तुम्हें चैलेंज करता हूं, दम है, दम है तो ऐसा करके दिखाओ। I dare you, slap me, go on. चल चल, दम है तो उसे हरा के दिखा। Go on, defeat him, I dare you, defeat him, I dare you.
चल चल, दम है तो उसे छू के दिखा। Go on touch her if you have the courage. तो आप ऐसे भी कह सकते हैं if you have the courage, अगर हिम्मत है तो, अगर दम है तो। I dare you, if you have the courage touch her, go on. ये तो सोने पे सुहागा है। जब हम ये कहते हैं हिंदी में तो हमारे कहने का मतलब होता है एक बात तो सही हुई, उसके बाद एक और चीज़ बड़ी अच्छी हो गई, सोने पे सुहागा हो गया। English में जो इक्विवेलेंट ईडियम है वो ये है, this is the icing on the cake, this is the icing on the cake, सोने पे सुहागा है। जैसे हम इस तरीके से इसका यूज कर सकते हैं। आपकी शादी हो गई और अब आपने नया घर भी खरीद लिया, ये तो सोने पे सुहागा हो गया। कहेंगे you got married and now you have bought a new house, this is the icing on the cake, this is the icing on the cake. उसे राजी करना मेरे बाएं हाथ का खेल है, मेरे लिए बहुत आसान है। कह सकते हैं convincing him is child's play for me, convincing him is child's play for me. मेरे लिए चाइल्ड्स प्ले है उसको कन्विंस करना। उसे सबक सिखाना मेरे बाएं हाथ का खेल है। Teaching him a lesson is child's play for me, teaching him a lesson is child's play for me. तुमने मेरे सारे किए किराए पे पानी फेर दिया। इसे English में कह सकते हैं you ruined all the work that I had done, you spoiled all the work that I had done. कोई मेरे खिलाफ साजिश कर रहा है, साजिश रच रहा है कोई मेरे खिलाफ। English में कह सकते हैं someone is conspiring against me, someone is conspiring against me. मेरे खिलाफ कोई कंस्पायर कर रहा है, someone is conspiring against me. Phone speaker पे डालो, फोन को साइलेंट मोड पे डालो। जब ऐसे हमें कहना होता है हम कहेंगे put the phone on speaker mode, put the phone on silent mode, put the phone on silent mode. Phone के बारे में हम कैसी बातें कर सकते हैं उसके ऊपर मैं दो वीडियोस बना चुका हूँ, उन वीडियोस को आप ज़रूर देखना अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस तरह की बातों की English जानने में जो आप फ़ोन के बारे में करते हैं। मैं कूट कूट के उसका हलवा बना दूंगा, गुस्से में ऐसे कहते हैं, या इसको ऐसे भी कहते हैं एक आदमी ने पीट पीट के उसका भरता बना दिया, भरता बना दूंगा, हलवा बना दूंगा, कहने का मतलब है बहुत ज़्यादा पीटूंगा। English में एक फ्रेज है, एक ईडियम है जिसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा किसी को पीट देना, वो यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो। I'll beat the living daylights out of him, I'll beat the living daylights out of him. जी हाँ, ये कॉमन भी है, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। I'll beat the living daylights out of him, मैं बहुत ज़्यादा पीटूंगा उसे, मैं बहुत ज़्यादा पीटूंगा उसे, इसका ये मतलब बनता है। A man beat the daylights out of him, a man beat the daylights out of him. तो यहाँ पे जो लिविंग है ना, लिविंग जो वर्ड है, इसको आप अवॉइड कर सकते हैं। A man beat the daylights out of him, यानी एक आदमी ने पीट पीट के उसका भरता बना दिया। मेरे लिए थोड़ा काढ़ा बना दो, थोड़ा काढ़ा बना दो। मेरा फोकस है यहाँ काढ़े पर। काढ़े को हम English में क्या कह सकते हैं? Make some concoction for me, make some concoction for me. जी हाँ, काढ़ा जो होता है उसे हम English में कंकॉक्शन कह सकते हैं, या फिर डिकॉक्शन भी कहते हैं, डिकॉक्शन।
थोड़ा सा फ़र्क होता है। मेनली जब प्लांट्स के पार्ट्स का यूज़ होता है इस तरह का कोई लिक्विड बनाने के लिए, कोई ड्रिंक बनाने के लिए, तो उसे डिकॉक्शन कहते हैं। और वैसे मेडिसिन्स वगैरह कुछ चीज़ों को यूज़ करके आप कोई ड्रिंक बना रहे हो तो उसे कंकॉक्शन कहते हैं। इंटरचेंजेबल ही है ये। Make some concoction for me, make some decoction for me. काढ़ा बहुत अच्छा होता है हेल्थ के लिए, और आजकल तो वैसे भी बहुत से डॉक्टर्स रेकमेंड कर रहे हैं कि काढ़ा पीना चाहिए। क्या आपको काढ़ा बनाना आता है? कमेंट में मुझे बताना। ये काढ़ा आपके दर्द को कम करेगा, तो कह सकते हैं this concoction will reduce your pain. This concoction will reduce your pain. तो फ्रेंड्स, इसी के साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि मुझे आप कुछ ऐसा काढ़ा बना के दीजिए जिससे मैं इस चैनल को ग्रो कर सकूं। इस चैनल को ग्रो करने में मेरी हेल्प कीजिए। काफ़ी वीडियोस बना चुका हूं, काफ़ी नॉलेजेबल कंटेंट आपको इस चैनल पर मिलेगा, बहुत सी कमाल की चीज़ें हैं। प्लीज़ वीडियोस को शेयर कीजिए अगर सच में आपको वीडियोस डिजर्विंग लगती हैं। प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, चैनल को ग्रो करने में मेरी हेल्प कीजिए। बहुत ज़्यादा मैं आपके लिए यूज़फुल लेसन्स लाता रहूँगा, आपकी English इंप्रूव होती रहेगी। Thank you very much for your trust, thank you very much for watching this video. हम बात करते हैं नेक्स्ट video lesson में। Till then take care and bye.